Hello student, welcome to my channel. आज हम सेकंड लेक्चर जो कि अलेक्जेंडर फ्रेज़र Tytler के हवाले से है, जिसमें उसने प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसलेशन डिफ़ाइन किया, उसको थोड़ा सा डिस्कस करेंगे। इससे पहले हमने नीडा का जो प्रिंसिपल ऑफ इक्विवेलेंस इफेक्ट हमने रीड आउट किया, जिसमें फॉर्मल और उसने डायनमिक मेथड्स बताया किस तरीके से जो नेचुरलनेस होती है ट्रांसलेशन में, सोर्स टेक्स्ट से जब टारगेट टेक्स्ट में ट्रांसलेटर कर रहा होता है ट्रांसलेशन, तो किस तरह होनी चाहिए, क्या रिक्वायरमेंट होनी चाहिए, किस तरह मीनिंग को प्रायोरिटी दी जाती है स्टाइल के ऊपर। अब जो है एक बात याद रखें कि जो प्रिंसिपल ऑफ अलेक्जेंडर फ्रेज़र Tytler का था, वो कहता है कि ये जो ट्रांसलेशन होती है वो बेसिकली एक साइंटिफिक अप्रोच है, ठीक है। साइंटिफिक अप्रोच है जिस तरह हम कोई भी साइंस के अंदर डाटा कलेक्ट कर रहे होते हैं, ऑब्जर्वेशन ले रहे होते हैं, लेबॉर्ट्री में टेस्ट करते हैं, फिर हाइपोथेसिस भी हमारे जहन में होते हैं, फिर एविडेंस के बेस पर हम उस हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट या रिजेक्ट करते हैं, कंक्लूजन ड्रॉ करते हैं, रिकमेंडेशंस दे रहे होते हैं। तो वो कहता है इसी तरह जो ट्रांसलेशन जो एक साइंटिफिक अप्रोच है, और बेसिकली जो Tytler का जो प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसलेशन था, ये जो सिस्टमेटिक जो एक ट्रांसलेशन थ्योरी की जो अर्ली अटैम्प्ट्स हुई थी उनमें कंसिडर किया जाता है। जैसे ड्राइडन के टाइम से ही जो है वो स्ट्रगल होना शुरू हो गई थी, जिस तरह उसने ऑथर ओरिएंटेड अप्रोच दी थी, ठीक है, कि ऑथर की ही जो है स्टाइल हर चीज़ को आपने फॉलो करना है। लेकिन वो ये कहता है, Tytler कहता है कि जब आप सोर्स टेक्स्ट से टारगेट टेक्स्ट की तरफ जाते हैं तो हमेशा याद रखें तीन बेसिक चीज़ें कि जो आपके ओरिजिनल मैसेज के जो आइडियाज़ हैं वो भी कन्वे हों आपके टारगेट ऑडियंस पर, टारगेट रीडर में, आपकी टारगेट लैंग्वेज के अंदर। इसी तरह जो स्टाइल है वो भी ओरिजिनल ही आ, का मतलब कि स्टाइल को अडॉप्ट कर सकते हैं। और तीसरी चीज़ जो है, इतना फ्रेंडली और इतना कंप्रीहेंशन होना चाहिए कि आपका टारगेट ऑडियंस उसे अंडरस्टैंड कर सके, ठीक है। सो जो ट्रांसलेशन होती है वो तीन इन बेसिक चीज़ों को मद्देनज़र रख कर की जाती है, ठीक है। और फर्दर वो ये कहता है कि जब वो कहता है कि ट्रांसलेशन जो है एक बेसिकली साइंटिफिक अप्रोच है, ठीक है, और इसको सपोर्ट करता है जो इसको जब कोई भी ट्रांसलेशन हम कर रहे हैं सोर्स टेक्स्ट से टारगेट टेक्स्ट की तरफ, तो उसमें जो इम्पोर्टेंट चीज़ होती है, कहता है कि अभी जो ट्रांसलेशन की आ, के अंदर जो ट्रांसलेटर होता है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है साइंटिफिक अप्रोच के अंदर। पहले वो कहता है कि जो ट्रांसलेशन है वो एक साइंटिफिक अप्रोच है, फिर दूसरा वो कहता है कि लेकिन साइंटिफिक अप्रोच तो है, लेकिन इसके साथ साथ still supported by the essential subjectivity. Essential subjectivity किसे कहते हैं? जब आप ट्रांसलेशन कर रहे होते हैं तो ट्रांसलेटर के कुछ करैक्टरिस्टिक्स होते हैं, उसकी क्रिएटिविटी होती है, एस्थेटिक सेंस होती है, उसकी इंटेंशन क्या होती है। सम टाइम वो क्या होता है, जो टारगेट ऑडियंस जिसमें वो ट्रांसलेट कर रहा है मैसेज को, टारगेट लैंग्वेज, उसके कल्चर, उसके टैबूज़ को भी जहन में रखता है, उसकी रिचुअल, उसकी नॉर्म्स, उनकी वैल्यूज़, ताकि कोई भी चीज़ अचंबा ना लगे, ठीक है। ये तो फील हो कि जो मैसेज आप कन्वे कर रहे हैं वो ओरिजिनल सोर्स से आया है, लेकिन जो आपकी ऑडियंस है उसको ईज़िली अंडरस्टैंड कर सके। लेकिन वो कहता है इसके लिए ज़रूरी है कि उसके अंदर लिंग्विस्टिक कम्पिटेंसी भी हो ट्रांसलेटर के अंदर, ठीक है। उसके जैसे टेंसेस की भी अंडरस्टैंडिंग है उस लैंग्वेज की, ओरिजिनल की भी, और इसी तरह टारगेट ऑडियंस की भी, टेंस कैसे, ग्रामर क्या स्ट्रक्चर होता है, सिंटैक्स के असूल क्या है, सेमेंटिक, इन सब चीज़ों का भी पता होना चाहिए। और हमें ये भी मद्देनज़र रखना चाहिए कि ट्रांसलेटर की इंटेंशन क्या है जब वो सोर्स टेक्स्ट से टारगेट टेक्स्ट की तरफ ट्रांसलेशन कर रहा है, और इसके अलावा वो क्या कल्चर को अंडरस्टैंड कर रहा है। ये सारी की सारी जो चीज़ें हैं बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, चाहे आप ट्रांसलेशन को एज अ साइंटिफिक अप्रोच के तौर पे ही क्यों ना लें। आ, वो कहता है कि इन सब चीज़ों को साइंटिफिक अप्रोच में ये सपोर्ट करती हैं, ट्रांसलेटर के ये सारे करेक्टरिस्टिक्स जो हैं साइंटिफिक अप्रोच को सपोर्ट करते हैं। और इसके अलावा जो इम्पोर्टेंट चीज़ वो क्या कहता है, कहता है कि ये बिल्कुल इसी तरह ही है कि जब हम लिटरल ट्रांसलेशन करें या फ्री डिबेट ट्रांसलेशन करें। लिटरल आपको पता है वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन को कहते हैं, ठीक है, जिसमें आप एग्जैक्ट जो सोर्स टेक्स्ट का मैसेज उसको फॉलो करते हैं। फ्री डिबेट के अंदर आप मैसेज आपने वही कन्वे करना होता है, लेकिन आप उसके उसके कंटेंट, उसके जो स्टाइल है उस पर उसकी कंपोजिशन में थोड़ा बहुत जो है वो आ, मतलब आपको मार्जिन होता है, ठीक है। सो आ, जो कंक्लूड यही होगा कि ड्राइडन जिस तरह उसने एक ऑथर ओरिएंटेड अप्रोच दी, इसी तरह टाइटलर ने प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसलेशन को आगे कंटिन्यू किया। इसे एक, एक सिस्टमेटिक ट्रांसलेशन थ्योरी की अर्ली अटेम्प्ट्स में कंसिडर किया जाता है। और इसी तरीके से क्योंकि जो टाइटलर का प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसलेशन था वो आइडिया पे, स्टाइल पे और उसकी कंप्रीहेंशन पर बेस कर रहा था, ठीक है। इन चीज़ों को मद्देनज़र रखना है। तीसरी चीज़ उसका प्रिंसिपल ये भी कहता है कि जो ट्रांसलेशन जो होनी चाहिए वो एक साइंटिफिक अप्रोच की तरह, एक साइंटिफिक मेथड की तरह होनी चाहिए, जिसके अंदर असेंशियल सब्जेक्टिविटी का बहुत अहम रोल है, जिस तरह के आप some of the languages of literal या फ्री डिबेट के अंदर कर रहे होते हैं। So it's all about the Alexander Fraser Tytler का जो प्रिंसिपल ऑफ ट्रांसलेशन है। I hope you understand this lecture. In case of any problem you can write in the comment box, then I will answer you. Thank you very much.